इंफ्रास्ट्रक्चर की बड़ी कंपनी जेपी एसोसिएट बैंकों से लिए हुए कर्ज की बड़ी किश्त चुकाने में नाकाम रही है, डिफॉल्ट कर गई है कंपनी। कंपनी की तरफ से कहा गया कि वह चार हजार उनसठ करोड़ रुपए का कर्ज नहीं लौटा पाई है। कंपनी पर उनतीस हजार करोड़ रुपए से ज़्यादा का कर्ज है। कर्ज नहीं लौटाने की वजह से कई बैंकों ने जेपी एसोसिएट के खिलाफ दिवालिया प्रक्रिया शुरू की हुई है। सर, किस तरह डिफॉल्ट में फंस गई है कंपनी?
जेपी एसोसिएट्स का ये को लगातार अपने कर चुकाने में चूकना पड़ रहा है। इससे पहले जो एक किस्सा था वो एसबीआई के साथ था। ये करीब करीब चार हज़ार उनसठ करोड़ रुपए के आसपास का डिफ़ॉल्ट है, है जिसमें सत्रह सौ तेरह करोड़ का प्रिंसिपल अमाउंट है और दो हज़ार तीन सौ छियालीस करोड़ रुपए का का, का इंटरेस्ट अमाउंट है। जेपी एसोसिएट्स ने आ, सरकारी ने एक्सचेंजेस को अपनी फाइलिंग में ये बात बताई है। ये कंसोर्टियम से मिला हुआ कर्ज था। जेपी एसोसिएट्स लगातार गहरे संकट में चल रही है। कंपनी ने अभी 2017 में अपना सीमेंट बिजनेस भी बेचा था, उसके बाद काफ़ी और संपत्तियां बेचने की कोशिश की थी, लेकिन कोई रास्ता नहीं दिख रहा है। 2018 में इस कंपनी को ICICI bank national law tribunal में भी ले गया था। और मैं ये भी ध्यान रखना शुभम कि याद रखना है कि 2000 सितंबर पिछले साल 2022 के सितंबर में ही एसबीआई ने भी एनसीएलटी में जे में जेपी एसोसिएट्स के खिलाफ अपील की थी, जो छः हज़ार आठ सौ तिरानवे करोड़ रुपए का एक डिफ़ॉल्ट था जो एसबीआई वहाँ लेकर गई थी। तो अब एक और कंपनी एनसीएलटी की, की तरफ जाने की तैयारी कर रही है, एक और बड़े कर्ज के भुगतान में जे, में जेपी एसोसिएट्स कर्ज की तरफ जाने की तैयारी कर रही है।
जाने के पहले रिलायंस कैपिटल को कर्ज देने वाले बैंक नए सिरे से कंपनी की नीलामी की प्रक्रिया शुरू कर सकते हैं। माना जा रहा है कि पिछली नीलामी प्रक्रिया में बोली लगाने की समय सीमा के बाद हिंदुजा ग्रुप की तरफ से आई बड़ी बोली को ध्यान में रखते हुए बैंक नए सिरे से नीलामी के बारे में सोच रहे हैं, ताकि कंपनी को दिए कर्ज की ज़्यादा से ज़्यादा वसूली हो सके। बैंकों को रिलायंस कैपिटल की से पच्चीस हजार करोड़ रुपए से ज़्यादा की वसूली करनी थी। पिछली नीलामी के दौरान जो सबसे बड़ी बोली आई थी वो आठ हज़ार छह सौ चालीस करोड़ की टोरेंट ग्रुप की थी। समय समय सीमा खत्म हुई, उसके बाद क्या हुआ, हिंदुजा ग्रुप ने एक और बड़ी बोली लगा दी चौरानवे सौ करोड़ की। इसकी शिकायत लेकर टोरेंट पहुंच गई एनसीएलटी में। उसने कहा कि भाई समय सीमा खत्म हो गई थी, फिर आप कैसे बोली लगा सकते हैं, और अब पूरी गाड़ी फिर से बैक टू जीरो वन। सर, अब नई प्रक्रिया जो होगी नीलामी की वो शुरू कैसे होगी?
ये आ, आ, हम लोगों ने अपने यहाँ कंपनी नामक एपिसोड में Money9 में पिछले हफ्ते बत, में इस बात को, को बताने की भी विस्तार से बताया था कि कैसे हिंदुजा समूह ने आर कैप जो बिक नहीं रही थी उसके पूरे पूरी नीलामी प्रक्रिया को काफ़ी दिलचस्प और काफ़ी रोमांचक बना दिया। लेंडर्स को जो कर्ज देने वाले लोग थे, जिन्हें कहीं ग्राहक नहीं मिल रहे थे, अब उन्हें इस बीमार कंपनी को खरीदने के लिए प्रतिस्पर्धा होती दिखाई देने लगी। और अब ऐसा लग रहा है कि लेंडर्स मतलब जो बैंक्स हैं वो ज़्यादा बोली की और ज़्यादा कीमत की उम्मीद में इसे दोबारा ऑक्शन की प्रक्रिया में ले जाएंगे। हालांकि आईबीसी की व्यवस्था के तहत थोड़ा चुनौतीपूर्ण है, क्योंकि एक बार ऑक्शन की प्रोसेस शुरू होने के बाद इसे वापस लेना, लेकिन लेंडर्स अंततः फैसला करते हैं, कर्ज देने लेने वाली कम कर्ज देने वाले फैसला करते हैं, तो शायद एनसीएलटी की प्रक्रिया के तहत इसे दोबारा बोली के लिए डाला जाएगा अगर कोई कानूनी अड़चन नहीं आती। और ये माना जा रहा है कि अब जो नया रिजर्व प्राइस होगा आर कैप का वो छियानवे सौ करोड़ के आसपास होगा, क्योंकि पचानवे सौ करोड़ के आसपास की बोली बोली हिंदुजा समूह ने लगाई थी।
बोली आई है,
अब फिर टोरेंट समूह को अगर पलट कर देखें तो टोरेंट समूह की बोली 8,640 करोड़ रुपए के आसपास थी, तो टोरेंट समूह से ज़्यादा दूर नहीं है। लेकिन अब इसको कर्ज देने वाली कम वाले बैंकों को ये दिखने लगा है कि नौ हज़ार साढ़े नौ हज़ार करोड़ तक की बोली के आधार पर इसे दस हज़ार करोड़ तक की कीमत मिल सकती है।
मिल सकती है।
इसलिए आर कैप की पूरी कहानी, आर कैप के को बेचने की पूरी कहानी नए सिरे से शुरू होगी।